हेलो तोस्तों, ठंड के सुरुवात हो चुकी है और इसी के साथ शुहानी साम में गर्म जाय का लुफ्ट उठाने का वक्त भी आ चुका है लेकिन इन सब के बीच खतरे की घंटी ये है कि ठंड सुरू होने के साथ ही सर्दी, जुकाम, वाइरल ही नहीं, हिर्दे संबंधित दिक्कते भी बढ़ने लगती है और इन तकलीफों को नजर अंदास करने पर हार्ट अटेक, श्ट्रोग, आर्गन फेलियोर या फिर इस्तिती बदल से बत्तर होने पर मरीच की जान भी जा सकती है इसलिए बदलते मौशम का आनन्द लेने के साथ साथ अपनी सेहत का अच्छे से पूरा ध्यान रखना भी बहुत जरूरी है ठंड के सीजन में सबसे ज़्यादा नुकसान आपके कार्डियो वैस्कुलर और रेस्पिल रेटरे सिस्टम को ही होता है ऐसा इसलिए क्योंकि हवा में ठंड के कारण सांस लेने में दिक्कत होना बहुत आम हो जाता है और सांस की नली में पर्यापत मातरा में आक्सिजन ना जाने की वजह से दिल के सेहत भी खराब हो जाती है सांस लेने में भी दिक्कत, छाती में दर्द और डर्ड़कन बढ़ जाना किसी गंभीर दिक्कत का संकेत हो सकते है इसलिए ऐसी समसर से बचाओ, सुनिश्चित करना बहुत महत्पूर है ताकि इस्तिती और खराब ना हो विससक्यों का मानना है कि जिन फलो और सवजियों में एंटी ओक्सिडंट्स की मात्रा भरपूर होती है सरदी के मौसम में उनका सेवन आउश्य ही करना चाहिए ये दिल के सेहत स्वस्त बनाए रखने का काम करते हैं गाजर, पालग, विट्रूर, अनार, टमाटर, अंगूर में अच्छी मात्रा में एंटी ओक्सिडंट्स बाय जाते हैं एक्सरसाइज हलकी फुलकी एक्सरसाइज या फिर किसी तरह की फिजिकल एक्टिविटी करते रहना है किसी के लिए वेहत जरूरी है ऐसा करने से आपका सारीरिक एवमान से स्वास्त दोनों बरकरार रहेगा आप योग, मेडिटेशन, रणिंग, साइकलिंग या फिर कुछ और भी कर सकते हैं इससे आपका हार्ट और इम्म्यूनिटी सही रहेगे लाइफ रिश्टाइल अगर आपको स्वास्त सरीर जाहिए तो उसके लिए अच्छा लाइफ रिश्टाइल और रूटीन फॉलो करना सबसे जादा जरूरी है नहीं तो आपकी बोडी कभी सही तरह से फॉंक्शन कर ही नहीं पाएगी इसलिए समय पर सोना, समय पर खाना और काम करना महत पूर्ड है सराब और शिग्रेट से दूरी बनाए इस तरह के नसीले पनार्थों से होने वाले नकरात्मक प्रभाव सीधे आपकी दिल पर पढ़ते हैं वही अगर आप ठंडे से मौशम में सराब और शिग्रेट का सेवन अतिदिक करते हैं तो इसके दूस परड़ाम भी ज्यादा देखने को मिलते हैं ओमेगा थी का सेवन हिर्दे की अच्छी सेहत के लिए ओमेगा थी का सेवन बहुत अच्छा माना जाता है इससे जुआइंट फेन, हार्ड की, स्टिफनेस, फ्लेट प्रेशर और कोलेस्टराल नियंत्रण में रहता है ज्यादा पानी पिएं थंडे के मौशम में अक्सर हमारा पानी का इंटेक कम हो जाता है इसलिए अच्छा खाने के साथ साथ सही मात्रा में पानी पीते रहना में बहुत जरूरी है इसके सरीर हाइडरेट रहेगा तता दिल की समसा से बजा होगा खुद को गर्म रखे कोशिस करें कि आपको ठंडी हवा के सीधे कटेक्ट में ना आए गर्म कपड़े पहने सिरे और कान को अच्छे सढाके साथ ही चाती को भी हवा लगने से खास बजाए